हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Prince Sir और आप सभी का स्वागत करता हूं अपने छोटे से प्यारे से और हमारा छोटा सा चैनल Boom Boom Physics पर। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक नया लेक्चर लेके आया हूं। जैसा कि आप लोगों ने आ, पता है कि होली बीत चुका है, हैप्पी होली सबको, है ना, बिलेटेड। तो आ जाओ दोस्त, आज मैं जो वीडियो बनाने वाला हूं वो इस उद्देश्य से बनाने वाला हूं कि आप जो हमारे बैचेज हैं, नए बैचेज ट्वेल्थ क्लास के रिगार्ड, और पहले खुल चुके हैं, बहुत सारे बच्चे आए, सर चार दिन खुल गया तब आए हैं सर, हमारा तो छूट गया है, हम क्या करेंगे सर। तो मैंने बोला था कि बबुआ जी एक वीडियो डालेंगे आपके फ़ोन पे, आप जो है ना उस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, मज़ा आएगा वीडियो देखने में। और वीडियो देख के जब आप क्लास में आइएगा तो आपको मालूम ही नहीं चलेगा कि सर मैंने क्या छोड़ा था, कितने दिन बाद आए थे, कितने दिन। बहुत छोटा सा एक टॉपिक है जो आप लोगों का मिस हुआ है और मैं वादा करता हूं कि वैसा ही मैं यहां पे पढ़ाऊंगा जैसा मैंने क्लास में पढ़ाया था, ठीक है। तो आइए चैप्टर वन, और चैप्टर वन जो है, चैप्टर का जो नाम है दोस्त, electric charge and field, electric charge and field, chapter one है। हालांकि ये जो ब्रांच है ना दोस्त, इलेक्ट्रोस्टैटिक में आता है, थोड़ा सा इलेक्ट्रोस्टैटिक को तोड़ लेते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, संधि विच्छेद तो आता है तुमको, है ना, हिंदी में सर संधि विच्छेद करना आता था हमको। तोड़ो इसको, तोड़ो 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 तोड़ो, इलेक्ट्रो प्लस स्टैटिक्स दोस्त, इलेक्ट्रो प्लस स्टैटिक्स, इलेक्ट्रो का मतलब इलेक्ट्रॉन से और इलेक्ट्रॉन मतलब चार्ज से रिलेटेड होता है, और स्टैटिक, स्टैचू बोलो, <laughs> स्टैचू का मतलब होता है जैसे है वैसे ही रह जाइए, और इसी से मिला स्टैटिक्स, और उसका मतलब होता है रेस्ट, है ना दोस्त। जब चार्ज रेस्ट में हो, फिजिक्स का एक ऐसा ब्रांच जिसमें वो सारी कहानियों को पढ़ते हैं जिसमें चार्ज रेस्ट में होता है, हमें सिर्फ उसी चीज के बारे में पढ़ना है ना, चार्ज रेस्ट में है, I am a charge. अब इस समय सारे फेनोमेनन्स, इस समय जो भी घटनाएं होंगी, जो भी चीजें होंगी, वो जो आप जिस ब्रांच में आप पढ़ेंगे, दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। और आपको जान के बहुत अच्छा लगेगा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक जो है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर वन प्लस चैप्टर टू, दोनों को ही इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कहा जाता है। मतलब कि चैप्टर वन में भी हमको केवल चार्ज को स्टैटिक कंडीशन में रख के पढ़ना है, चैप्टर टू में भी हमको सेम कंडीशन रख के पढ़ना है। तो आइए दोस्त चैप्टर वन के बारे में जानते हैं। और सबसे पहला जो हमारा टॉपिक होने वाला है, जुम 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 जुम, और सबसे पहला जो टॉपिक होने वाला है दैट इज इलेक्ट्रिक चार्ज। क्या होने वाला दोस्त? Electric charge. याद करो वो दिन प्राचीन काल में जब तुम्हारे गांव में लाइन नहीं हुआ करता था, याद है? लालटेन जला के पढ़ते थे। <laughs> याद है सर। और पता है उस समय क्या होता था? उस समय गांव में जो होता था ना, वो आज आजकल जैसा वो जियो नहीं है आ, कि मन किया तो फलाना मूवी आ जाओ का सत्या द पावर, पवन सिंह का सुपरहिट मूवी, ये सब नहीं आता था। उस समय क्या होता था ना कि सैटरडे को साढ़े नौ बजे से मूवी आती थी, फ्राइडे को भी साढ़े नौ बजे से मूवी आती थी, संडे को चार बजे से मूवी आती थी। तो हम लोग वेट किया करते थे। और हम लोग क्या वेट किया करते थे कि आज तो मतलब मूवी आएगी, आज मजा आ गया एकदम, सोमवार से गुरुवार तक मन फ्रस्ट्रेटेड है, साढ़े नौ बजे रात को पढ़ने के पढ़ते थे हम लोग शुक्रवार को, इसलिए साढ़े नौ से मूवी देखना है, है ना। तो इस, तो उस समय क्या बैटरी आप चार्ज करते थे, उस समय क्या करते थे आप, बैटरी चार्ज करते थे, और जाके साइकिल पर बांध लेते थे पीछे एकदम, और प, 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 जाके बाजार पर हम लोग बैटरी चार्ज करवाते थे और फिर शाम के समय बैटरी को वापस लाते थे। पता है क्यों? इसलिए क्योंकि शाम को मूवी देखना है। तो भाई मुझे ये बताओ तुम कि बैटरी को क्या कराने ले जाते थे? चार्ज कराने। चार्ज क्यों कराते थे? इसलिए ताकि हम उस समय टीवी देख सकें। तो चार्ज, वहीं से सबसे पहले हम लोगों ने चार्ज सुना था। आज ना सुनने लगे मोबाइल चार्ज कर लो, टॉर्च चार्ज कर लो, फलाना चार्ज कर लो, आजकल तो बल्ब भी चार्ज होते हैं, हैं? लाइट कट गया तो वही बल्ब चलने लगता है। तो चार्ज का सबसे पहला जो हम लोगों ने बात सुनी थी, बैटरी चार्ज से ही सुना था हम लोगों ने। बारह वोल्ट की बैटरी आती थी उस समय, पैंतीस रुपये चालीस रुपये हमें डीवीडी भाड़े पे मिलता था, वो लोग लाते थे, बड़ा बड़ा बैटरी हम लोग चार्ज कर। तो चार्ज जो है हमारे मन में सबसे पहले चार्ज का जनरेशन कब हुआ? उसी टाइम, है ना, जब टीवी देखा करते थे। तो आइए आज इलेक्ट्रिक चार्ज के बाद एक और कहानी, बचपन में तुमने कहानी सुना होगा, कहानी सुना ना सब लोगों ने किया। जब लाइन नहीं हुआ करता था लालटेन जला लेते थे हम लोग, और लालटेन जला के क्या करते थे दोस्त, चारों तरफ से घेर के बैठ के पढ़ने, है ना। और पिताजी डंडा लेके बैठे हुए हैं कहीं बाहर कि कोनो अगर उठ गई हम तो सूट दे। तो हम लोग डर से पढ़ा करते थे। और जब देखते थे कि वहां पे सामने वाला बैठा हुआ है तुम्हारा दोस्त, तुम्हारा भाई, तुम्हारे पीछे पापा बैठे हुए हैं, तो तुम भैया से क्या बोलोगे, देख तो बाणे, तो भैया कहीं ना तो तेरे के जादू दिखाई, देखा, कलम ले लेते थे तुम और पन्ना फाड़ लेते छोटे छोटे, और ऐसे ऐसे करके पन्ना को सटाते थे, बनाक बनाक सटत रहे, है ना। तो उस समय क्या होता था ना कि आप पेन को, आप पेंसिल को ऐसे ऐसे बाल में रगड़ते थे, और बाल में रगड़ने से छोटे छोटे कागज के टुकड़े के पास जब ले जाते थे ना दोस्त, तो कागज कागज का छोटा छोटा टुकड़ा जो है इस पेन में, पेंसिल में सटने लगता था। उस समय इसका वास्तविक रीजन हमें नहीं मालूम होता था, हम लोग इसको बोलते थे जादू, कोई मिल गया वाला जादू। तो उस समय एग्जैक्ट रीजन नहीं मालूम था हमें, उस समय एग्जैक्ट क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, ये सारी चीजें। लेकिन उन सबों चीजों का, उन सभी घटनाओं का, उन सभी चीजों का जो एक्चुअल रीजन है, एक्चुअल जो उसका कॉज है, वो आज मैं पढ़ाने वाला हूं आपको। तो दोस्त इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में पता करते हैं। मैंने बोला कि ये एक बॉडी है, ये एक बॉडी है, एक बॉडी है, वो तो या तो चार्ज हो सकती है या फिर चार्ज नहीं हो सकती है। ये बॉडी है, या तो ये चार्ज हो सकती है या चार्ज नहीं हो सकती है। चार्ज अगर होगी तो क्या करेगा, चार्ज अगर नहीं होगी तो क्या करेगा। दोस्त मैंने यहां पे एक और, एक और बॉडी ले रखी है, जो मान लो, मान लो पहले से ये चार्ज होगी, मान लो चार्ज कैसे होती है क्यों नहीं होती ये सारी चीजें बताएंगे अभी। मान लो ये चार्ज नहीं, मुझे पता करना कि ये चार्ज है कि नहीं है। दोस्त ध्यान देना, अगर इस बॉडी को जुग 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 वाले, एक, एक, चलो जुग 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 वाला काम तुमको है ना सिखा देते हैं। जिंग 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 जिंग। मुझे इसी को ले जाना ना। अब क्या करेंगे दोस्त मेरे, मेरे भाई, मेरे भाई, और हम इसको क्या करेंगे, देखो दूर है, है ना, हम इसको इसके नजदीक ले जाएंगे। जुग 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 जुग, देखो जा रहा है, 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 जैसे ही ये नजदीक जाएगा कुछ हो रहा है, नहीं हो रहा, मतलब चार्ज नहीं है। अगर कुछ नहीं हो रहा है, हम एक चार्ज बॉडी के पास अगर इसको ले जाते हैं और इस पर कोई हरकत नहीं हो रहा है तो ये बॉडी चार्ज नहीं है। ओके, अगर हम इसको ले जाने लगे, देखो शॉर्ट गई, मतलब कि इसने इसको खींच लिया, मतलब इस, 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 इस पीले वाले को, इस पीले वाले भाई साहब को इसने अपनी ओर अट्रैक्ट कर लिया। या फिर दूसरे कंडीशन भी हो सकती है, हम इसको ले जा रहे थे, अब नहीं जाता गए, लेकिन उनको कहता कि ना हमरा मत आओ, मत आओ, मत आओ, आग ले तो समझ ले क्या हो जाए, मत आओ, मत आओ, ये भी एक काम है। तो या तो ये इसको अपनी ओर खींच लेगा, नहीं तो अपने से दूर धक्का देगा, एक फोर्स लगाएगा। वो फोर्स अट्रैक्टिव भी हो सकता है, वो फोर्स रिपल्सिव भी हो सकता है, depends upon the nature of this two charge. Sir ji अगर चार्ज नहीं हो रहा था तो, तो खींच ही नहीं रहा था। हाँ जी भाई, अगर ये बॉडी चार्ज नहीं है तो तुम इसको कहीं भी ले जाओ, कोई हरकत नहीं होगी। एक कंडीशन आएगा जब ये इसको खींचेगा, लेकिन अभी नहीं बताएंगे उसको, है ना, बताएंगे। बट अभी समझ लेना कि अगर ये बॉडी चार्ज है तो जब भी इसको दूसरे बॉडी के पास, दूसरे चार्ज बॉडी के पास ले जाओगे तो यह बॉडी एक फोर्स का फील करेगी कि ये फोर्स हो रहा है। तो देखो मैं क्या लिखूं इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में। इलेक्ट्रिक चार्ज अगर इस बॉडी के पास आया तो इसके पास एक प्रॉपर्टी आ गई, जिस प्रॉपर्टी के कारण से ये दूसरे चार्ज बॉडी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है या अपने से दूर रिपेल करता है। तो आप इसको ऐसे लिखो, It is the property of any body by virtue of which it is attracted और repelled by another charged body. समझे भैया? समझ गए सर, समझ गए। आज इसको समझ में नीचे कमेंट करो, अगला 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 लेक्चर में इसको बार बार क्लियर करेंगे हम, है ना। फिर से समझो, इलेक्ट्रिक चार्ज क्या है? Electric charge is the property of any body. Electric charge किसी भी बॉडी की एक प्रॉपर्टी होती है। कैसी प्रॉपर्टी होती है दोस्त? जिसके कारण से वह दूसरे चार्ज बॉडी द्वारा या तो अट्रैक्ट किया जाएगा और नहीं तो रिपेल किया जाएगा, है ना दोस्त। तो समझ गए बात को, इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है। अब बात करते हैं कि कोई बॉडी इलेक्ट्रिक चार्ज कैसे हो जाती है, कोई बॉडी चार्ज कैसे हो जाती है। लिख लिए, लिख लिए, लिख लिए, लिख लिया तुमने, छाप लिया, छाप लिया सर। भगाते हैं, भगाते हैं, भगाते हैं, आ जाओ। कोई बॉडी चार्ज कर, उसके लिए आपको एक कंसेप्ट सिखाएंगे हम, नाम तो सुना ही होगा, एटम। हर बॉडी के चार्ज होने के पीछे रीजन होता है एटम। आओ जरा एटम की कहानी सुनते हैं। सर ये एटम कौन है? सर ये एटम था, आओ सुनाए प्यार की एक कहानी। नहीं सर गोल नहीं हुआ, गोल नहीं हुआ तो मेरे पास बहुत सारे टेक्निक हैं, तुमको दिखाते हुए सारा टेक्निक है ना। देखो जुम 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 जुम, देखा नया रंग कर दें। देखो तुमको क्या पता है, तुम स्टाइल मेरा जानते नहीं। अभी देखो तुम इसको पीला कर देंगे, नहीं देखो है ना, आ जाओ। ये है हमारा एटम, सुंदर सा ब्यूटीफुल है ना। तो इस एटम में क्या होगा सर? इस एटम को थोड़ा ऊपर करिए सर, ला दिया एटम भैया। अब एटम को जब सर नीचे ला दिया सर, जानते हैं सर इसमें क्या होगा? सर इस एटम के अंदर ना एक न्यूक्लियस होता है सर, इसको भी कर दो सर आप। ओहो न्यूक्लियस आ गया सर, है ना सर। बीच में होता है, थोड़ा साइड में होगा, सॉरी, ओके कोई बात नहीं सर, कोई बात नहीं सर। तो भैया अब क्या होता है इसमें? अब होती है कुछ कहानी, और वो कहानी देखो, इसके अंदर होता है दो चीज, एक होता है प्रोटॉन, ना ना इससे नहीं लिखेंगे सर, इससे तो बिल्कुल नहीं लिखेंगे सर। क्या होता है सर इसमें? इसमें होता है सर प्रोटॉन, और इसमें होता है साथ ही साथ सर न्यूट्रॉन, और बाहर घूम रहे होते हैं इलेक्ट्रॉन। अब देखना, एक एटम और एटम के अंदर तीन फंडामेंटल एलिमेंट्स, वो तीन फंडामेंटल एलिमेंट्स कौन कौन? ई फॉर इलेक्ट्रॉन, देखो दोस्त ई फॉर इलेक्ट्रॉन, हा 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 इलेक्ट्रॉन, और ये हुआ तुम्हारा न्यूट्रॉन, है ना। तीन फंडामेंटल, ये फंडामेंटल अभी थोड़ी देर बाद बताएंगे ना कि ये ये फंडामेंटल है ये नहीं है, बाद में बताएंगे, बट अभी समझो एटम के भीतर तीन फंडामेंटल, तीन फंडामेंटल कौन कौन? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। भैया ये जान लो कि ये निगेटिव चार्ज होता है, निगेटिव चार्ज कितना? Minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb का चार्ज होता है इस पे, याद रखना महोदय। प्रोटॉन पे इतना ही चार्ज होता है लेकिन प्लस में होता है दोस्त, ये तो पता ही था सर, ये तो नाइन्थ क्लास में पढ़ा था हमने, पढ़ा था तो बहुत अच्छी बात है। और न्यूट्रॉन पे चार्ज इन दोनों से दो गुना नहीं है, जीरो होता है, है ना। न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता, न्यूट्रल आदमी है एकदम, जहां रहेगा ना एकदम इसे परा होगा, कोई घर में नहीं होता एकदम कि हाँ बोलो बबुआ अंगे खा जीब हम्म ना जीब हम्म मतलब जो कहोगे न्यूट्रल है। तो न्यूट्रॉन जो है ना, न्यूट्रॉन कितना चार्ज हो गया? जीरो हो गया, ठीक है। अब देखो दोस्त, मास भी देख लेते हैं, मास भी देख लेते हैं, ये डाटा है, याद रख लेना इसको, अलग कलर से लिख देते हैं, अलग कलर से लिख देते हैं। झुक, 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 झुक। इलेक्ट्रॉन का मास सर जी 9.1 गुना दस के पावर माइनस थर्टी वन के जी, और सर जी प्रोटॉन का सर जी 1.672 into ten to power minus twenty seven K G. Okay sir, याद है सर, ओके। इसका सर इक्वल, इक्वल ही होता है लगभग लगभग, बट थोड़ा सा ये रही तुम्हारी थोड़ी सी डिफरेंस है ना दोस्तों। आ जाओ, ये याद कर लेना, रट्टा मार लो इसको, इसका कोई ट्रिक नहीं है निकालने का, ये रट्टा मार लो, है ना। इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है, प्रोटॉन का चार्ज कितना होता है, न्यूट्रॉन का चार्ज कितना होता है, इन तीनों फंडामेंटल्स के मासेस कितना होते हैं, ये तीनों याद कर लो, है ना दोस्तों। तो आपको मैंने बताया कि एटम के अंदर तीन fundamental quantities, electron, proton and neutron. आपको जान के बेहद खुशी होगी दोस्त कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता है बराबर होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन के। एक और काम की चीज sir ji, number of electron, electron होता है नेगेटिव चार्ज, मतलब कि total negative be equal to number of proton, मतलब total positive. Yes sir, total positive. तो टोटल निगेटिव और टोटल पॉजिटिव बराबर हो गए, तो ये तो एटमवा में सर जितना प्लस था उतना ही माइनस कट कुट के एटम न्यूट्रल हो गया। यस भैया, इनिशियली एटम हमेशा न्यूट्रल होता है। इनिशियली एटम क्या होता है? हमेशा न्यूट्रल होता है। एटम के पास कोई चार्ज नहीं होता। कब तक चार्ज नहीं होता? जब तक ये इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन अनबैलेंस नहीं होते। अगर ये बैलेंस हुए, इन पे कोई चार्ज नहीं आने वाला, ये न्यूट्रल होते हैं। तो क्या करें सर, इनको चार्ज करने के लिए क्या किया जाए? एटम को चार्ज करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको? एटम को चार्ज करने के लिए या तो प्रोटॉन को बढ़ा दो, नहीं तो इलेक्ट्रॉन को बढ़ा दो, या दोनों से, मतलब दोनों को बराबर है ना, ऐसे एक को ज्यादा है आगे एक को कम करो, है ना। अब एक खास बात, आपके बस की चीज नहीं है इनको कम ज्यादा करना। आप और हम मिलके भी नहीं इसको कम ज्यादा नहीं कर सकते दोस्त। मतलब कि ये जितना रहेगा ना प्रोटॉन न्यूक्लियस में और न्यूट्रॉन, वो सेम के सेम बने रहेंगे। हमारे पास उतनी एनर्जी नहीं होती ना कि हम न्यूक्लियस को ब्लास्ट कर सकें। होगी होगी, जब हम आपको न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ाएंगे ना, उस समय हमको बताएंगे कितनी एनर्जी चाहिए आपको इसको तोड़ने के लिए। न्यूक्लियर भी ब्लास्ट करता है, न्यूक्लियर भी टूटते हैं वो, बट अभी क्या है ना, हमारे पास उतनी एनर्जी नहीं है। तो हमारे पास जब उतनी एनर्जी नहीं है सर, इसका मतलब कि हम प्रोटॉन को घटा बढ़ा नहीं सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। तो क्या कर सकते हैं सर, हमारे पास है ना भैया ये, ये बढ़ भी सकते हैं, ये घट भी सकते हैं। मतलब कि इलेक्ट्रॉन को हम कम भी कर सकते हैं दोस्त, और इलेक्ट्रॉन को ज्यादा भी कर सकते हैं। तो वो जल्दी से बता दो सर, इलेक्ट्रॉन को कैसे ज्यादा करेंगे, इलेक्ट्रॉन को कैसे कम करेंगे। इतना लिख लिया तुमने, इतनी बेचैन हुए हो, छापो फिर, कहो का छाप लिया सर, आ जाओ बेटा। अभी क्या करेंगे हम, अभी हम तुमको बताएंगे इलेक्ट्रॉन को ज्यादा कब होगा, कम कब होगा। आ जाओ, झुक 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 झुक, ये ले लो, ये ले लो भैया, ये रहा तुम्हारा एक एटम, और इस एटम के भीतर रहा तुम्हारा ये चार प्रोटॉन।
और एटम के बाहर रहा ये चार इलेक्ट्रॉन। ये बीएसएनएल चौका कमेंट्री इन इंडिया कहाँ का पता है तुमको? उस समय ये चलता था जब 2003 में गांगुली कप्तान था और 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 भारत वर्ल्ड कप में पहुंचा था और ऑस्ट्रेलिया से बुरी तरह हारा था। याद दिला दिया सर, आप तो मूड खराब कर दिए। मेरा भी मूड खराब हुआ था, साला बालू में एंटीना गाड़ के देखे थे, बहुत छोटे थे, तीसरा क्लास में पढ़ते थे। मूड कितना खराब हुआ होगा सोचो। अभी देख लो, ये ये देख रहे हो तुम, यहां पे क्या है दोस्त कि एक एटम है और इस एटम के अंदर चार गो प्रोटॉन है और बाहर चार गो इलेक्ट्रॉन है, है ना। बैलेंस हो गया, ये भी न्यूट्रल है, न्यूट्रल है, न्यूट्रल। और यहां पे देखो दो प्रोटॉन दो इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रल, बोथ are neutral. भैया जी अभी हम क्या करेंगे ना, दोनों को एक दूसरे के पास लाएंगे और देखो क्या होगा। सर एगो होली गा के सुनाइए, गा दें? साला होली नहीं आता भैया मेरे, होली बड़ा मजा में गुजरा सर, क्या बताया तुमको, मजा आ गया सर एकदम से। हाँ अब मजा आ गया तो पढ़ाई में भी मजा ले लो, मजा ले लो। आ जाओ दोस्त, यहाँ पे तो इस कलर से कर दे, आ सटा देना ना दोस्त, रगड़ेंगे तो सटा के ही रगड़ेंगे ना। हाँ आ जाओ देख लो। और यहाँ पे फिर से वाइट कलर ले लेते हैं सर। और ये देखिए, और दो गो प्रोटॉन इसमें था, दो गो इलेक्ट्रॉन भी इसमें था, लेकिन सर इलेक्ट्रॉनों का कलर वो बदलिए, अब तो महाराज सब इसी से लिख दे रहे हैं। रंग रंग खेल रहे हैं तो हम साला होली खेल रहे हैं तो रे, हैं तो होली खेल रहे हैं, होली खेले रघुवीर। आ जाओ। अब देखो क्या करेंगे दोस्त, यहाँ पे आप देख रहे हैं, देखो होता ही है ना कि सारे इलेक्ट्रॉन सारे प्रोटॉन के साथ एक बॉन्ड के साथ बंधे हुए, जैसे ये पीला वाला के साथ ये बॉन्ड बना हुआ, वैसे ही यहाँ पर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के साथ भी एक बॉन्ड बना हुआ है। ध्यान देना बस, कहानी देखना, कहानी कैसी है। ये सारे इलेक्ट्रॉन सारे प्रोटॉन के साथ बॉन्ड बना के बैठे हुए हैं, है ना। अब यहां पे हम लेके आए, दो गो घर के जंगला मिल गई, ब्लास्ट, न्यूक्लियर बम फटा भी है, बाद में पढ़ाएंगे न्यूक्लियर बम। तो एक इलेक्ट्रॉन यहां पे था जो कि इसके न्यूक्लियस के साथ बॉन्डेड है, और यहां पर एक इलेक्ट्रॉन जो इसके साथ बॉन्डेड है। अब देखो क्या हुआ ना कि दोनों सट गए, सट गए ना, तो यहां पर और ये बोला ना कि देखो अब ये भी एक था और यहां पे भी एक था, दोनों भाई साहब का आपस में बॉन्ड बन गया। खिड़की एक ही जगह हो गई, हाँ खिड़की जब एक पे हो गई तो समझ ले कि अब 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 अब, अब सखियारो हो गई। अब सखियारो हो गई तब सुनो कहानी। अब जब एकरा के रगड़बे नु बबुआ ते ऐसे एकरा के कुछ तो हई आगे चल जाई, तो हई तनी मुनी आगे जाई नु, तो हई आगे हो जाई, थोड़ा सा आगे जाई, आ उससे क्या होगा कि ये ये आगे जाएगा, ये बॉन्ड थोड़ा सा इलोंगेट करेगा, फिर पीछे लाएंगे, फिर शॉर्ट किया, अब फिर रगड़ोगे तो ऐसे करके नीचे तो ले बनू, फिर हई वाला नीचे आएगा। तो इससे क्या होगा ना, ये जो मैंने आपको पिंक कलर का बॉन्ड दिखाया है, ये बॉन्ड इलोंगेट कभी होगा, कभी छोटा होगा, कभी बड़ा, कभी छोटा कभी बड़ा, है समझ रहे हो। तो ऐसे क्या होगा ना कि ये बॉन्ड मतलब जो है ना, ये वाले, ये वाले और ये वाले वीक पड़ेंगे ऐसे कंडीशन में, और वीक पड़ेंगे जो कम ज़ोर होगा वो बॉन्ड तोड़ देगा। और मान लो कि ये टूट गया भाई साहब, और जब ये टूट जाएगा ना तो टूटने के बाद देखो कहानियाँ ऐसा हो जाएगा कि ये इलेक्ट्रॉन जंप करके घर से निकाल दिया जाएगा ना एक तरह से। और जब घर से निकल जाते हो तो किसके घर जाते हो? सबसे पहले दोस्त के घर जाते हो। ये भी अपने दोस्त के घर जाएगा, यहाँ से जंप किया, कुचूक, यहाँ से जंप कर गया। और जब यहाँ से ये जंप कर गया तो देखो अब क्या हो जाएगा दोस्त, यहाँ से जंप, ये जंप कर जाएगा ना तो यहाँ पर कहानी अब अलग हो जाएगी। और यहाँ पर देखो क्या हो गया, न्यूक्लियसवा कहाँ गया बे? न्यूक्लियसवा में तो चार गो प्रोटॉन तो है ही है सर, और चार गो इलेक्ट्रॉन था, एक इलेक्ट्रॉन भाग गया, भाग गया मतलब बॉन्ड टूट गया तो वो अपने दोस्त के घर चला गया। और यहाँ पर की कहानी देख लो जरा, ये इल्लू इल्लू क्या है, ये इल्लू इल्लू, आ जाओ दोस्त, ये वाइट वाइट टू प्रोटॉन और दो इलेक्ट्रॉन था, और ये जंप करके एक इलेक्ट्रॉन आ गया है सर। और ये जब जंप करके एक इलेक्ट्रॉन आ गया तो देखो अब कहानी तुम्हारे सामने है। हमने फ्रिक्शन कराया और हमारे फ्रिक्शन कराने की वजह से दोस्त एक इलेक्ट्रॉन जंप किया और इसमें आके चला गया, जिसके कारण से अब इलेक्ट्रॉन बैलेंस्ड नहीं नहीं है, अब ये अनबैलेंस हो गए हैं। अब आप देखेंगे कि चार गो प्रोटॉन और तीन गो इलेक्ट्रॉन है, तो चार गो प्रोटॉन तीन गो इलेक्ट्रॉन से थोड़ी ना कैंसिल होने वाला है, तीन गो इलेक्ट्रॉन तीन गो प्रोटॉन को कैंसिल करेगा और यहां पर एक प्रोटॉन बच जाएगा एक्स्ट्रा, और एक प्रोटॉन एक्स्ट्रा, प्रोटॉन होता है पॉजिटिव चार्ज, और जब प्रोटॉन होता है पॉजिटिव चार्ज तो ये पूरा का पूरा बॉडी जो हो जाएगा कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। देखो भैया होगा या नहीं?
ये सर, ये सर, होगा सर, होगा सर।
यहां पे आओ, दो गो प्रोटॉन देख रहे हो? देख रहे हैं सर। दो गो प्रोटॉन का दो दो को था इलेक्ट्रॉन, हाँ सर था, एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ गया, यस सर आ गया। तो दो गो प्रोटॉन दो गो इलेक्ट्रॉन क्या ना कैंसिल करेगा बे, एक गो इलेक्ट्रॉन कैंसिल होगा नहीं होगा। तो जब इलेक्ट्रॉन यहां पे क्या हो गया, one electron extra, one electron extra. भैया जी इलेक्ट्रॉन कैसा चार्ज का, नेगेटिव चार्ज का, तो ये बॉडी कैसा चार्ज का हो गया, ये बॉडी हो गया सर जी नेगेटिव चार्ज। तो आपका जो सेंस है वो बोल रहा होगा कि सर जी ये बॉडी पॉजिटिव चार्ज हो गई, ये बॉडी पॉजिटिव चार्ज तब हो गई जब इससे इलेक्ट्रॉन बाहर निकला, जब इससे इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ। जब कोई बॉडी इलेक्ट्रॉन रिलीज करती है वो पॉजिटिवली चार्ज होती है। याद रखना है मेरी बात को, एकदम गांठ बांध लो कि जब कोई बॉडी इलेक्ट्रॉन रिलीज करती है then body is positively charged. इस बात को लिखे महोदय, खैर लिख देंगे। यहां पे आप देख रहे हैं कि ये तो बॉडी रिलीज किया, लेकिन उस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कौन किया, दिस बॉडी।
और जैसे ही इसने उस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया, इट बिकम नेगेटिवली चार्ज। तो जब कोई मतलब जो बॉडी होती है इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर एक्सेप्ट कर लेती है, अपने पास रख लेती है, then body is negatively charge. समझ रहे हो बात को? कहानी, कहानी क्या है समझ लो। आ जाओ लिखो सर, लिखो सर, इस कहानी को लिखो सर, आ जाओ लिखते हैं। When any body released या रिलीज, सॉरी सॉरी सॉरी, अंग्रेजी थोड़ा आईसीयू में है, रिलीजेज इलेक्ट्रॉन्स, है ना दोस्त, then it becomes positively charged. क्योंकि इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दिया, पहले दोनों दोनों बराबर था, अब इलेक्ट्रॉन निकल गया तो इलेक्ट्रॉन कम हो गया, प्रोटॉन में ज्यादा हो गया, है ना। तो क्या लिखा, when any body releases electrons then it becomes positively charged. Second, when any body accepts electrons, है ना दोस्त, body is what, negatively charge. इसको अलग-अलग भाषा में बोला जा सकता है दोस्त कि जब किसी बॉडी में इलेक्ट्रॉन को, when electrons are added to the body, when electrons are added, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन्स एक्सेप्ट कर रहा है वो, then body is negatively charged. When electrons are added to a body, then elect-, uh, body is negatively charged. When electrons are removed from a body, जब किसी बॉडी से इलेक्ट्रॉन को हटाया जाए, then body is negative, uh, positively charged. एक बार फिर से कंसेप्ट समझ लो, एक बार फिर से, एक बार फिर से दूसरे शब्दों में, when electrons are removed from a body, body is what? Body is, body is positively charged. ध्यान देना, है ना। Second, when, when, when electrons are जुम जुम जुमा जुम जुम जुमा जुम जुम जुमा जुम added to a body, to a body, then body is negatively charged. दिमाग में एकदम धंस गए सर। अब बस इतना कंसेप्ट काफी है मेरा इसमें कि बॉडी चार्ज कैसे होती है, बॉडी पॉजिटिवली चार्ज कैसे होती है। अगर ऑब्जेक्टिव में दे दे तुमको कि body is positively charge, A number, electrons are added, electrons are removed, है, C number both, D number none. तो तुम्हारे दिमाग में होगा पॉजिटिवली चार्ज, मतलब प्रोटॉन ज्यादा हुआ होगा। प्रोटॉन ज्यादा होने के दो रीजन, या तो प्रोटॉन डाला होगा, नहीं तो इलेक्ट्रॉन हटाया होगा। प्रोटॉन ह-, डाला होगा, ये तो किसी के बस की बात है नहीं, मतलब इलेक्ट्रॉन नहीं हटाया होगा, इलेक्ट्रॉन सारे रिमूव्ड, है ना दोस्त। तो चलिए नोट कर लिया होगा, चलो इसको, इसको, इसको नोट कर लो। पहले, पहले इसके और था, इसके, इसके, इसके पहले, हाँ ये पहले नोट हो गया, पॉज कर लो, नोट कर लो, नोट हो गया, पॉज कर लो, नोट कर लो, नोट हो गया, पॉज करो, नोट कर लो। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, आइए अब टेंथ क्लास में आओ। अब तो समझ आ गया ना कि चार्ज को, किसी बॉडी को चार्ज कैसे करते हैं। यस सर, पता चल गया सर, पता चल गया सर। टेंथ क्लास में महोदय आपने पढ़ा था। सर जी ट्वेल्थ क्लास से टेंथ क्लास में काहे ले जा रहे हैं? अरे कुछ कारण है, आ जाओ। टेंथ क्लास में आपने क्या पढ़ा था? आपने पढ़ा था इलेक्ट्रिक करंट। पढ़ा था या नहीं पढ़ा था? इलेक्ट्रिक करंट पढ़ा था। और इलेक्ट्रिक करंट को आप दिखाते थे आई से, है ना। ओके, क्या होता था इलेक्ट्रिक करंट? आपने बोला था sir rate of flow of, uh, electric charge, rate of flow of electric charge. आपको याद होगा? जुम जुम जुम, याद है सर, याद है सर, याद आ गया सर, अभी भूल रहे थे सर, लेकिन आप थैंक यू, आपने याद दिला दिया सर, अभी भूल रहे थे, दिमाग से उतर ही रहा था सर, वो छोला भटूरा खा लिए थे सर, दिमाग से उतर रहा था सर, है ना। आ जाओ देखो पता, और इलेक्ट्रिक करंट को तुम दिखा रहे थे आई से, दिखा रहे थे, और फार्मूला जरा देखो, आई बराबर क्यू बाई टी, है ना। अरे भाई ये जो क्यू तुम देख रहे हो ना, ये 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 this Q is called electric charge, this Q is electric charge. मतलब सर इलेक्ट्रिक चार्ज को क्यू से दिखाते हैं, अरे भागपूर्वक एकदम क्यू से ही दिखाते हैं। कितना आसान है सर, है? इलेक्ट्रिक चार्ज को क्यू से दिखाते हैं, पता है ये पक्का दिखाते हैं, मजाक नहीं कर रहे। आ जाओ, तिरछा तिरछी गुना करो इसको, है ना। तिरछा तिरछी गुना किया सर, क्यू बराबर I T, I T I T I T, एक और आई लगा दीजिए सर, आई आई टी। कितना मजाक करते हैं सर। आई टी, आई का मतलब जानते हो? अच्छा क्यू का मतलब पहले बता लेते हैं। क्यू का मतलब, क्यू का मतलब सर अभी अभी तो बताया मैंने, electric charge equal to I का मतलब पता है तुमको, इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट। अब गुना टी का मतलब पता है तुमको? टेम्पलेट अरे नहीं चल, इतना बोका थोड़ी है हम। टी का मतलब होता है चल, हाँ, ताऊ जी, टाइम, है ना। Electric charge be equal to electric current गुना टाइम, याद रखिएगा इस बात को। Electric charge be equal to electric current Guna time, मतलब कि यहां से एक फॉर्मूला तुम्हारे पास खूबसूरत सा फॉर्मूला आने वाला है, Q is equal to I T। बहुत खूबसूरत फॉर्मूला है।
यहाँ से अभी हम आपको इसका यूनिट निकाल के दिखाएँगे कि इस इलेक्ट्रिक चार्ज का यूनिट क्या होता है, है ना। आप इसको नोट कर ही चुके होंगे, हाँ कर ही चुका होगा, तुम तो तेज हो छापने में। आ जाओ। ऐसा यूनिट, अरे ऐसा यूनिट ही नहीं होता, सीजीएस यूनिट होता है, और भी यूनिट होते हैं। ईएससी सुना होगा तुमने, ईएमयू सुना होगा, स्टैट कूलम सुना होगा, बहुत सारी चीज़ें सुनी होगी तुमने, और वो सारी चीज़ें हम दिखाएँगे तुमको, चिंता ना करो। चिंता ता चिता चिता चिंता तता, मतलब चिंता चिता के समान होती है, जिसको एक बार चिंता हो गई वो उसकी चिता तुरंत बन जाएगी, है ना। आ जाओ ऐसा यूनिट। अभी सर आपने बताया कि क्यू बराबर आई टी, है ना दोस्त। आई का मतलब, अच्छा आई, आई तो सर करंट है, और करंट को आप तो एम्पियर बोलते हैं, एम्पियर अगुना टी का मतलब दोस्त टाइम। तो भैया जी इसका हो गया एम्पियर, ओहो नलक में जाइएगा छाड़, हाँ टाइम का सेकंड लिखिए। तो आप देखेंगे दोस्त यहाँ से कि एम्पियर और सेकंड, एम्पियर और सेकंड, तो ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ अंट वा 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 ओ अंट वा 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 क्यू बराबर आई टी। <laughs> बड़ा पुष्पा देख रहे हैं सर, पुष्पा ने पुष पा, वो जो अपने पा को पुश करते हैं। आ जाओ एम्पियर सेकंड, है ना, एम्पियर सेकंड सर हम तो कुछ और पढ़े थे, आओ ना दिखाता तुमको, वहीं पे जाता है। अरे एम्पियर सेकंड ही होता है इलेक्ट्रिक चार्ज का ऐसा यूनिट। लेकिन उसी समय एक महान वैज्ञानिक हुए थे, महान वैज्ञानिक का नाम था कूलॉम्ब। तो कहा गया कि क्यों ना एक एम्पियर सेकंड की जगह पर एक ही वैज्ञानिक के कहीं साइंटिस्ट का नाम रखा जाए और उनको कहा जाए कूलॉम्ब। क्या कहा जाए? कूलॉम्ब। वही दिन है जिस दिन से SI unit of electric charge is, SI unit of electric charge is coulomb. उसी दिन से कूलॉम्ब नाम जाना जाने लगा, हर जगह हर जगह हर किताबों में छा गया, है ना। हर जगह किताबों में देखोगे ना चार्ज का यूनिट क्या होता है, कूलॉम्ब। कूलॉम्ब को किसे दिखाता है तो सी से, कैपिटल सी। वो सारे यूनिट्स जो साइंटिस्ट के नाम पे रखे गए हैं सबको तुम डिनोट करोगे कैपिटल लेटर से। जैसे न्यूटन कैपिटल, छोटा एन से देखते हो नहीं, एम्पियर कैपिटल है, है ना, सारे कूलॉम्ब भी साइंटिस्ट के नाम से capital C. Okay, SI unit of electric charge is coulomb, है ना सर। तो डायमेंशन में निकाली दो ना सर, इतना जब कह दिए हो तो डायमेंशन निकाल ही देते हैं। बहुत सारे लोग जो डायमेंशन निकालते हैं ना क्लास में तो बोलते हैं सर ये क्या हो, अरे डायमेंशन है बुड़बक, इलेवेंथ क्लास में पढ़ना था, कोई बात नहीं, नहीं पढ़े तो डायमेंशन दिखा देते तुमको। सात को फंडामेंटल क्वांटिटी होता है और फिजिक्स में जितने भी टर्म होते हैं ये साते, आ, सात फिजिकल क्वांटिटी से ही मिलकर बने हुए होते हैं। तो हमको बस पता करना होता है कि कौन सी फिजिकल क्वांटिटी में कौन कौन से फंडामेंटल क्वांटिटी मिले हुए हैं, एंड वो किससे मालूम चलता है हमको, डायमेंशन से। तो आइए क्यू बराबर आई टी, तुमको बता के हमको बेहद खुशी होगा कि आई का डायमेंशन कैपिटल ए होता है और टी का बड़का टी होता है। तो यहाँ से, यहाँ से इलेक्ट्रिक चार्ज का जो डायमेंशन होगा वो ए टी होगा। और सर जी वो देखो क्या को मैसेज कर रहा होगा कि बे महाराज हम आईओ पढ़े थे, अरे बराबर थोड़ा सब्र करो, आई भी लिख देते हैं, आई या टी है ना, आई टी, ये भूत के एगो मूवी हॉलीवुड में, सर्च करो यूट्यूब पर देख लोगे। चलो क्लियर है। एक सवाल करा देते, छोटा सा एक सवाल करा देते, फिर, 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 फिर एक सवाल क्या है सर, सवाल करा ही दीजिए सर। सवाल है कि 2 ampere current is passing through a conductor for 2 minutes. For how much minutes? 2 minutes. For 2 minutes. Find electric charge. कितना आसान है सर, एकदम सर धड़ाक दे सर। चार एम्पियर, चार कुलम, चार कुलम वाले हाथ उठाओ, कमेंट करो। चार कुलम वाले बता रहे तुमको एकदम नरक में जाओगे, कीड़े पड़ेंगे तुम्हें। मैंने बताया पहले इलेवेंथ क्लास में चिल्ला चिल्ला के मैं बोल रहा हूं, कोई भी सवाल बनाने का पहले यूनिट जरूर देखा करो। अभी पकड़ में आ गया होगा सर, यूनिट तो भूल गए थे, टू एम्पियर तो आपने दे रखा तो ये तो आई है सर। टी बराबर दो सेकंड दे दिए है, मतलब ये टाइम है सर दो मिनट। सर, सर दो मिनट ऐसा यूनिट नहीं है सर, तो आप इसको साठ से गुणा करके सेकंड बदल लो, एक सौ बीस सेकंड। और महोदय हमें तो इलेक्ट्रिक चार्ज निकालना है, हमें तो क्यू निकालना है, और क्यू बराबर होता है आई टी, है ना दोस्त, क्यू बराबर आई टी, और आई के जगह पर कितना लिखोगे टू, और टी के जगह पे one twenty, and that be equal to two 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 four zero coulomb. So your answer is two forty coulomb. कितना? टू फोर्टी कुलम। ये यूनिट देखा करो, ये तो लॉलीपॉप है। अभी तो बहुत भयानक भयानक सवाल मिलने वाले हैं हमें, मेरे रास्ते में एकदम जेबरा मिलेगा, अभी अभी टाइगर मिलेगा, लाइन में सब बहुत सारी चीजें मिलने वाली हैं। तो भाई चार्ज के बारे में कंसेप्ट क्लियर हुआ। चार्ज क्या होता है सर जी? चार्ज जो होता है एक बॉडी की प्रॉपर्टी होती है, और उस प्रॉपर्टी के कारण से वो दूसरे चार्ज बॉडी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है या रिपेल करता है। ओके सर, चार्ज को क्यू से डिनोट करते हैं सर। सर चार्ज दो प्रकार के होते हैं सर, एक पॉजिटिव चार्ज होते हैं सर, एक नेगेटिव चार्ज होता है सर। अब पॉजिटिव चार्ज कब होता है सर? बॉडी पॉजिटिव चार्ज तब होता है सर जब बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकल जाए, when electrons are removed from the body then body is positively charge. वहीं पे कोई बॉडी नेगेटिवली चार्ज कब होती है? व्हेन इलेक्ट्रॉन्स आर एडेड, जब इलेक्ट्रॉन ऐड किए जाएंगे, है ना। और उसके बाद का कंसेप्ट तो तुम्हारा क्लियर ही है, ये देख लो दोस्त, ये नोट कर लिया दोस्त आपने।
हाँ नोट कर लिया सर, पॉज कर दिया, नोट कर लिया, ओके नेक्स्ट ये कर लिया, ओके पॉज करके नोट कर लिया, ये यस सर ये तो मैंने बनाया था कुछ सही, इसको नोट कर लिया, ओके। तो दोस्त ये हमारा था इलेक्ट्रिक चार्ज का पहला वीडियो इंग्लिश मीडियम का, और नेक्स्ट वीडियो मैंने बनाने वाला हूं इलेक्ट्रिक चार्ज पार्ट टू का। बहुत मस्त वीडियो आगे वाला होगा जिसमें बहुत सारे सवाल होंगे, बहुत सारे आ, अब तो आ, हम लोग ppt बना के भी क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे आपके पास। तो जो हमारे बुकलेट क्लास में हो रहे हैं, जो आपको क्लास में दिए जा रहे होंगे, आ, वो हम लोग ऑनलाइन में ही सॉल्व करेंगे। मजा आ गया एकदम, तो इंतजार करिए अगले वीडियो का। और पता है होली बीत चुकी है और हमारा क्लास जो है ना सॉरी ट्यूसडे से खुल रहा है, मंगलवार से, बाईस मार्च से। तो नए बच्चे जो हमारे यहाँ अभी नहीं पढ़ रहे हो, जो कहीं और पढ़ रहे हो, कहीं और डेमो ले रहे हो, अरे भाई कहीं पढ़ो, एक बार क्लास में आके जरूर बैठो, है ना, हमें भी अच्छा लगेगा, आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।